Good morning dear students. Biological control की लेक्चर सीरीज में आज आपका uh, दूसरा लेक्चर है जिसमें Types of Biological control है। सबसे uh, पहले देखते हैं Types of Biological Control. Generally जो biological control है वो चार प्रकार के होते हैं। uh, वैसे आपको अलग-अलग बुक में अलग-अलग कंटेंट जो भी होगा biological control का, उसमें अलग-अलग आपको इसका टॉपिक मिलेगा, जिसमें कुछ जगह तीन टाइप का मिलेगा, कुछ जगह चार टाइप का मिलेगा। तो मैंने यहाँ पे चार जगह चार टाइप का biological control मेंशन किया हुआ है, जिसमें पहला है introduction, कॉलोनाइजेशन, augmentation और conservation. तो आ, इनके स्टेप वाइज देखते हैं। introduction, देखिए introduction क्या होता है। अब क्या करते हैं, अगर आ, कोई भी एक नेचुरल जो एनिमी होता है, नेचुरल एनिमी को अगर आप किसी एक प्रॉपर एरिया में, मान लीजिए आपका कोई सराउंडिंग एरिया है और उस सराउंडिंग एरिया में आपका कोई भी इन नेचुरल एनिमी ऐसा नहीं है जो किसी भी biological control को कंट्रोल कर सके, तो हम करते क्या है कि किसी दूसरी जगह से उस जगह पर, यानी हम किसी एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन से या ऐसी जगह से हम उस नेचुरल एनिमी को इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करने के बाद हम उसको अपने एरिया पर उसको इस्टेब्लिश कर सकें और उसको एक सिचुएटेड जो इन्वायरमेंट होता है वो हम इन्वायरमेंट दे सकें ताकि वो वहाँ पर अडाप्ट हो सके। मतलब हम आ, किसी बाहर से आए हुए नेचुरल एनिमी को नए एरिया में हम किस तरीके से उसको ओरिजिनेट करते हैं, किस तरीके से वो ओरिजिनेट होता है या किस तरीके से वो रहता है, इस, इस सारी कंडीशन को हम introduction बोलते हैं। मतलब अगर किसी कोई ऐसा इंसेक्ट है जो बाहर का, बाहर का है और उस नेचुरल एनिमी को हम एक प्रॉपर एरिया पर उसको ओरिजिनेट करते हैं, उसको रखते हैं, तो वो introduction होता है। सेकंड स्टेप होता है colonisation. Mechanism of manipulation and organization to establishment it in a new locality is called as a colonization. देखिए अब क्या होता है कि अब आपने जो भी नेचुरल एनिमी को इंपोर्ट किया है, आपने इंपोर्ट किया है, इंपोर्ट करने के बाद अब उसको क्या चाहिए होगा, इसको इन्वायरमेंट चाहिए होगा एडाप्ट होने के लिए, और इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट के साथ साथ आ, उस जगह का उसको इकोलॉजिकल बैलेंस भी मेंटेन रखना पड़ेगा, तो वहाँ पर वहाँ की इकोलॉजी में वो एडाप्ट हो सके। तो इन सारी चीज़ों का जहाँ पर हम उसका मैनिपुलेशन करते हैं उस ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइ, ऑर्गेनिज्म का या नेचुरल एनिमी का, जहाँ पर वो अपनी कॉलोनाइजेशन कर सके। कॉलोनाइजेशन मतलब है कि वो ए, कोई जो नेचुरल एनिमी रहेगा, नेचुरल एनिमी उस जगह पर एडाप्ट हो सके, वहाँ पर वो अपनी एक कॉलोनी बना सके। कॉलोनी बनाने के बाद वो अपनी जनरेशन स्टार्ट कर सके और जनरेशन स्टार्ट करने के बाद अपना वो मल्टीप्लिकेशन कर सके। उस, इस सारे प्रोसीजर को हम कॉलोनाइजेशन बोलते हैं। अगर जैसे जो biological control में आप जो नेचुरल एनिमी को आपने introduction किया है एक नए एरिया पर, उस नए एरिया पे introduction के बाद हम उसको चाहिए होता है कि हम जो नेचुरल एनिमी है, नेचुरल एनिमी को हम वहाँ का इन्वायरमेंट, वहाँ का इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन करने के बाद उसको उस जगह पर एडाप्ट होने के लिए उसको हम प्रेरित करते हैं। ये होता है कॉलोनाइजेशन। फिर है augmentation. Augmentation, अब आपने क्या किया, मान लीजिए आप, आप introduction हुआ, introduction के बाद आपका कॉलोनाइजेशन, कॉलोनाइजेशन होगा मतलब वो अगर वो एक, एक नए एरिया में एडाप्ट हो गया। अब एडाप्ट होने के बाद क्या होगा कि उसका हम मास रियरिंग करेंगे, या वो जो मास रियरिंग वो मल्टीप्लिकेशन करेगा, मल्टीप्लिकेशन करेगा। मल्टीप्लिकेशन इसलिए करवाते हैं ताकि वो एक तरीके से जो उसका जो एडाप्टेशन है, एडाप्टेशन पूरा पूरी की पूरी तरीके से नेचुरली हो सके। उसको मतलब ऐसा रहे कि वो अपना जो मल्टीप्लिकेशन कर रहा है वो एकदम नेचुरल तरीके से कर रहा है, और उसके उस लिए करते हैं हम, इसलिए ये इसका augmentation इसलिए करते हैं ताकि जब जब किसी भी पेस्ट की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है तो पेस्ट पॉपुलेशन हाई होने की कंडीशन में हम जो हमारा नेचुरल एनिमी है उसको भी हम हाई लेवल पर मल्टीप्लिकेशन करके उस नेचुरल जो हमारा पेस्ट है, पेस्ट को हम कंट्रोल करने के लिए उसको हम रिलीज कर सके। तो augmentation होता है कि मान लीजिए आपने कॉलोनाइजेशन किया, कॉलोनाइजेशन मतलब है कि आपने एक नए इन्वायरमेंट पर उसको एडाप्ट कर दिया। एडाप्ट करने के बाद फिर क्या होगा कि हम उसका मल्टीप्लिकेशन या रियरिंग करते हैं, रियरिंग करते हैं जैसे जो भी पेस्ट पॉपुलेशन है, पेस्ट पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए हम नेचुरल एनिमी को मल्टीप्लिकेशन करते हैं, रियरिंग करते हैं। रियरिंग होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा, और जब मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, रियरिंग हो जाएगा, इसके बाद हम उसको रिलीज करने का भी काम augmentation में करते हैं। फिर है conservation. Conservation क्या होता है कि मान लीजिए जो, जो भी आपने आ, जो नेचुरल एनिमी है, नेचुरल एनिमी को आपने मल्टीप्लिकेशन किया, मल्टीप्लिकेशन करने के बाद हम क्या करते हैं, उसको कंजर्व करते हैं। कंजर्व इसलिए करते हैं क्योंकि हो सकता है उस टाइम पर वो पॉपुलेशन कंट्रोल करने के, जब जिस समय हमारा पेस्ट है, पेस्ट अटैक किया है और अटैक किया है उस समय मान लीजिए हम आपके पास नेचुरल एनिमी नहीं है, उनका मल्टीप्लिकेशन नहीं हो पाया, तो क्या होगा, वो ऐसे टाइप्स में तो biological control का पूरा का पूरा प्रोसीजर ही बिगड़ जाएगा। तो हम करते क्या है कि नेचुरल एनिमी को हम कंजर्व करते हैं और कंजर्व करते हैं और उनकी जो पॉपुलेशन होती है, पॉपुलेशन को हम इंक्रीज करते हैं। और ये, ये सारा चीज़ हम इसलिए करते हैं और उस कंडीशन में करते हैं ताकि वो इको, इकोलॉजी को भी मेंटेन रख सके और इन्वायरमेंट को भी मेंटेन रख सके। क्या है ना कि हम कोई भी अगर कोई भी पॉपुलेशन है, अगर हम बहुत बड़े लेवल पे हम उनका मल्टीप्लिकेशन कर लिए, मान लीजिए आपका लेडी बर्ड बीटल है, अब जब लेडी बर्ड बीटल है, हमने इस ए, एक ऐसे एरिया पर हमने उसका बहुत बड़े लेवल पर introduction कर लिया। जब हम बड़े लेवल पर उसका introduction कर लेंगे और उसको नेचुरल जो उसका होस्ट होता है, जो प्रे होता है, वो एफिड्स है, एफिड्स को वो बहुत अच्छे से फीड करता है। अब जैसे बहुत बड़े लेवल पर अगर हम उसको मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे नेचुरल एनिमी को, और अगर उसको एफिड नहीं मिलता है फीड करने के लिए, तो उसकी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा हो जाएगी और वो, वो भूख से तड़पने लगेगा, तो उसको कुछ ना कुछ तो दूसरा इंसेक्ट है जो जिसको वो वो फीड करेगा। तो अब जब दूसरे इंसेक्ट को या दूसरे पॉपुलेशन को जब फीड करेगा तो हो सकता है वो हमारे लिए बेनिफिट रहा हो जिसको वो फीड कर रहा है, तो फिर उसको क्या है, इकोलॉजिकल बैलेंस बिगड़ जाएगा। तो conservation भी हम ऐसे लेवल पे ही करते हैं ताकि हम जितना इन्वायरमेंटल कंडीशन और इकोलॉजिकल कंडीशन को भी मेंटेन रख सके। हम उसको जो नेचुरल एनिमी है, नेचुरल एनिमी को हम कंट्रोल, उसको मल्टीप्लिकेशन और उसको प्रिजर्व, उसको conservation हम उस ऐसे लेवल पर करते हैं ताकि हम जब जिस समय हमें उसकी पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की ज़रूरत हो उस समय हम उसको कंट्रोल कर सकें। अब conservation के बाद ही हम उनको यूज करते हैं और फील्ड में जनरली हम अप्लाई कर देते हैं। जो भी आपके जैसे जो अपने माइक्रोबियल बायो कंट्रोल्स हैं, माइक्रोबियल बायो कंट्रोल्स हैं, बायो माइक्रोबियल बायो कंट्रोल्स हैं, उनका भी देखिए मास मल्टीप्लिकेशन करना। अब जैसे जब मास मल्टीप्लिकेशन किए, मास मल्टीप्लिकेशन करने के बाद हम क्या करते हैं, उनको फील्ड में अप्लाई करते हैं। ये ये जनरली फील्ड में एप्लीकेशन के लिए माइक्रोबियल कंट्रोल, माइक्रोबियल जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, माइक्रोबियल ऑर्गेनिज्म को ही अप्लाई करने के लिए आपको थ्री वे यूज करना है, जिसमें से है एक सीड ट्रीटमेंट, सॉइल एप्लीकेशन और फोलियर एप्लीकेशन। जैसे आपने सीड ट्रीटमेंट किया, सीड ट्रीटमेंट आपको चाहिए जो भी आपके biological bio control microbial controls हैं, एजेंट्स हैं, माइक्रोबियल बायो कंट्रोल एजेंट्स हैं, उनको अगर हमें अप्लाई करना है तो सबसे पहले हम उनमें जैसे उनको हम इस तरीके से यूज करते हैं, जैसे सीड ट्रीटमेंट, पहला है सीड ट्रीटमेंट। जैसे हाँ, काफ़ी सारे ऐसे माइक्रोबियल्स एजेंट्स होते हैं जिनका हम सीड ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं। आ, और इस जैसे आपका है सॉइल एप्लीकेशन। सॉइल एप्लीकेशन क्या होता है, जैसे कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं जिनको हम सॉइल में भी इनको हम ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं ताकि जो पेस्ट की पॉपुलेशन है वो ग्रोथ हो रही है तो उसको फिर सॉइल से ही उसमें उसको ट्रीटमेंट कर सके। फिर है फोलियर एप्लीकेशन। जनरली हम एप्लीकेशन करते हैं जिसमें जब जब हमारी क्रॉप खड़ी होती है और उस समय जब पेस्ट की पॉपुलेशन उसको अटैक करती है उस समय हम फोलियर एप्लीकेशन करते हैं। Conservation of bio control agents, अगर ऐसे, ऐसे बायो कंट्रोल एजेंट्स को अग, अ, हमें कंजर्व करना है तो कंजर्व करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं। आप किस कंडीशन में और क्या-क्या ज़रूरत होती है जिसमें आप बायो कंट्रोल को आप कंजर्व कर सकते हैं। पहला है रैशनलाइजिंग यूज ऑफ पेस्टिसाइड्स। देखिए अगर आप पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं तो पेस्टिसाइड्स का जनरली आप वो जो जब कंट्रोल करते हैं तो उसकी जो टॉक्सिक हैबिट्स होती है वो पॉपुलेशन को टच करती है, वो पॉपुलेशन को टच करती है। अब जैसे कोई भी पॉपुलेशन है उसको कंट्रोल करने का उसका काम होता है, तो आप ऐसे पेस्टिसाइड्स का यूज करिए और इस बैलेंस, ऐसे बैलेंस को बना कर आप उसका यूज करिए ताकि वो जो दी हुई पॉपुलेशन है उसी को कंट्रोल कर सके और लिमिट में टॉक्सिक यूज करे। मान लीजिए आपने एफिड्स को कंट्रोल करने के लिए आपने पेस्टिसाइड्स अप्लाई किया है, तो एफिड्स के साथ साथ में क्या है कि कुछ ऐसे बेनिफिट इंसेक्ट भी हैं जो आपकी क्रॉप को, क्रॉप को डैमेज या क्रॉप के विजिट करते हैं। तो अगर उस जो आपका बेनिफिट ऑर्गेनिज्म है अगर उस पर टॉक्सिक पड़ जाएगा तो जाहिर सी बात है उस आप एफिड के साथ साथ में आपका बेनिफिशियल ऑर्गेनिज्म की भी डेथ हो जाएगी। तो इसलिए हम राशनलाइजिंग यूज करते हैं पेस्टिसाइड्स का। फिर है प्रोवाइडिंग फूड एंड शेल्टर्स। हाँ, जो, जो भी जिसका हमें रेयरिंग करना होता है या जिससे हम जिस समय हम कंजर्व कर रहे होते हैं पेस्ट की पॉपुलेशन को, उस समय हम एक प्रॉपर फूड्स मटेरियल्स उनको सप्लाई करते रहते हैं और ऐसा शेल्टर्स देते हैं। देखिए जैसे डार्क रूम हो गया, डार्क रूम में इंसेक्ट उसका फेवर बहुत ही फेवरेट करता है क्योंकि वहाँ पर उसको कंजर्व करने के साथ साथ उसका मल्टीप्लिकेशन बहुत अच्छा होता है। तो शेल्टर हमें ऐसा होना चाहिए जहाँ पर इंसेक्ट अपने आप को एकांत फील कर सके। बेनिफिशियल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, और जैसे काफ़ी सारी बेनिफिशियल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं, ऐसे प्रैक्टिसेस को भी टाइम टाइम पर अप्लाई करते रहते हैं जिसमें हम उस पेस्ट को कंजर्व करने के लिए हम ये ज़रूरी होता है ताकि वो किसी ऐसे जो हम जो भी पेस्ट को आपने कंजर्व किया हुआ है, पेस्ट में आप देखते हैं कि आपको डिजीज तो नहीं लग रहा है या कोई और प्रेडेटर तो एंट्री नहीं कर रहा है। ये ये बेनिफिशियल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस है जिनको हमें चाहिए होता है। सप्रेशन ऑफ आंट्स, हाँ, इंसेक्ट आंट एक ऐसे, आंट एक ऐसा इंसेक्ट है जो मोस्ट पॉपुलेशन को फीड करने का काम करता है। तो जो आंट है, आंट अगर किसी भी कैटरपिलर्स हो या एडल्ट की स्टेज में हो, किसी भी इंसेक्ट में जा कर के ये उसको फीड करने का काम कर सकता है। तो हम उसको कोशिश करते हैं कि जो आंट है उसको हम सप्रेस कर सके। डिटरमाइनिंग नीड ऑफ एक्शन, अब ज़रूरी होता है कि आपने जो भी पॉपुलेशन को कंजर्व किया है, कंजर्व करने के साथ साथ ही अब आपको उस चीज़ को डिसाइड करना है कि ये किस तरीके से ये अपना एक्शन कर सकता है। मतलब आपने अप्लाई किया है या आपको अप्लाई करना है, फील्ड में अप्लाई करना है तो कौन से टाइप्स में आपको, अ, जो पेस्ट की पॉपुलेशन है जिसको आप कंट्रोल करना चाहते हैं। एक है आपका नेचुरल एनिमी जिसको आपने कंजर्व किया है, तो अगर जिसको, अ, जो नेचुरल एनिमी है जो जिसको आपने कंजर्व किया है उसको आप अगर फील्ड पर छोड़ देते हैं तो छोड़ने के टाइम पर आपको ये तो हो, ये ज्ञान होना चाहिए कि आप कैटरपिलर की स्टेज पर छोड़ रहे हैं, तो कैटरपिलर की स्टेज पर छोड़ रहे हैं तो आपका जो नेचुरल एनिमी है वो उस, वो क्या है कि कैटरपिलर को खाएगा कि नहीं खाएगा। जो आपकी पेस्ट पॉपुलेशन है एडल्ट स्टेज है, एडल्ट स्टेज को आपका नेचुरल एनिमी खाएगा कि नहीं खाएगा, ये सारा चीज़ का आपको डिटरमाइनिंग करना होता है। इन्फ्लुएंस ऑफ प्लांट टाइप, अब, अब आपको जो भी आपने कंजर्व किया है, कंजर्व में क्या है ना, आप फूड मटेरियल्स दे रहे हैं, कुछ शेल्टर्स दे रहे हैं और उसमें फूड मटेरियल्स में आप कुछ प्लांट्स वगैरह भी सप्लाई कर रहे हैं या लीव्स वगैरह भी सप्लाई कर रहे हैं, तो ऐसा फूड मटेरियल्स दे रहे हैं कि वो, आ, उस पर कोई इन्फ्लुएंस फैक्टर तो नहीं पड़ रहा है। या आपने जो भी पॉपुलेशन, आ, पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए नेचुरल एनिमी को आपने छोड़ा हुआ है वो, वो उस जगह पर, चूँकि, अ, अगर किसी कंडीशन में इनसे कंट्रोल हो जाता है तो कुछ जो आपके ये क्वालिटी होती है बायो कंट्रोल एजेंट्स की कि आपने अप्लाई किया और कं-, आपका जो होस्ट है, होस्ट ख़त्म हो जाने के बाद इनकी भूख को उसका प्लांट मिटाता है, तो उस प्लांट्स में उस प्लांट्स को ये फेवरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस, इस टाइप्स का उसको इन्फ्लुएंस ऑफ प्लांट टाइप्स होना चाहिए। फिर है ट्रैप क्रॉपिंग। तो आपने, अ, जैसे जो भी, अ, क्रॉपिंग, अ, सिस्टम आप यूज कर रहे हैं, ऐसा, ऐसे टाइप्स का आप, अ, क्रॉप यूज कर रहे हैं जिसमें से वो आप जो नेचुरल एनिमी है उसको ट्रैप कर सके, इस टाइप्स का आपको, अ, वो आप ट्रैप क्रॉपिंग होता है जिसमें आप किसी भी तरीके की क्रॉप्स को आप अच्छे से यूज कर सकते हैं जो ट्रैप, जो ट्रैपिंग की हैबिट्स का हो। Thank you for watching, uh, my video. Thanks, thanks.